पश्चिम भारत के समर्द राज्जी गुजरात में तापी नदी के किनारे बसा हुआ है सूरत शहर डाइमंड और टेक्स्टाइल के लिए पूरी दुनिया में जाने जाने वाले सूरत में आज के आधुनिक और विकारश्चिल भारत की जलक मिलती है बड़ी से बड़ी इंडस्ट्रीज, भव्य इंफ्रास्ट्रक्चर, सशक्त ट्रांस्पोर्ट सिस्टम, उच्छ शिक्षा, आधुनिक जीवनशैली और इन सब से उपर यहां के लोगों की जिन्दादिली और कुछ कर दिखाने का जजबा नगरवासियों की इसी जजबे का सम्मान करते हुए सूरत को गतिशील, जीवन्त, सुन्दर और आत्मनिर्भर बनाये रखने की जिम्मेदारी उठाई है सूरत महानगर पालिका या SMC ने सूरत के नागरिकों की सारी मुलबुद जरूरते जैसे के शिक्षा, स्वास्त, वेस्ट मैनेजमेंट या तायात, जल आपूर्ती, आदी का ध्यान रखते हुए उन्हें उच्छ स्थरिय जीवन प्रदान करने के लिए निरंतर प्रयास रथ है SMC इन्ही प्रयासों में एक महत्वपूर्ण प्रयास है नागरिकों तक स्वच जल पहुँचाने का ये महत्वपूर्ण कार्य SMC Hydraulic Department के द्वारा पूरा करता है जहां ISO 17,025 मान्यताप्राप्त लैब है जिससे नगरवासियों तक भारतिय मानक ISO 10,500 के अनुसार उच्छ गुणवत्ता का जल पहुँचाता है SMC तापी नदी के पानी को अथाक परिश्रम और अत्यादुनिक तकनीक का अस्तमाल करते हुए इसे स्वच जल के रूप में नागरिकों तक पहुचाता है ऐसे समय में जब हम देखते हैं कि स्वच जल प्रिथवी के कई हिस्सों में वहां की निवासियों को उपलब्ध नहीं है SMC ने जल सवरक्षन के लिए भी विशेश कदम उठाए है SMC का द्रिड विश्वास है कि यदि नागरिकों को भी जागरुप किया जाए तो वो भी जल सवरक्षन के इस मिशन में अपना महान योगदान दे सकते हैं सुरत महानगर पाली का तापी नदी नी अंदर ती इंटेक वेल द्वारा पाणी लावी अने ए कुवा सुधी लए अने पच्छी जे टाकी नी अंदर लाएवा बाद डिस्ट्रूबियेशन द्वारा तमारा घर सुधी नर सुधी पाणी आवी शकेशे हालना समय नी अंदर पन सुरत महानगर पाली का 24-27 नी योजनाम अंतर्गत आगर वदी रही छे तेना अंतर्गत जे कोई सर्विस करतो होई घरे ना होई ले 24-6 लाग पाणी अने मडी रहे ने एना माटे पन वासन वीजु ने राखू पड़े भरवा माटे एना माटे नी सुरत महानगर पाली कानों जे प्रयास चे एक पाणी जो तमने मड़तू होई तो ए तमारे सद उप्योकरी ने जवाब पर उजुई और इसी जल संवरक्षन को बढ़ावा देने के लिए SMC ने अपरेल 2015 में शुरू की एक मुहिम जिसका नाम है वेल जी भाई आखिर कौन है ये वेल जी भाई और क्या है ये वेल जी भाई मुहिम वेल जी भाई एक नाम है उनका जो समझते हैं सूरत शहर की पानी की जरूरतों और समस्याओं को और ततपर है जल संवरक्षन के अभियान को सफल बनाने में वेल जी भाई अपने आप में एक अनोखी मुहिम है जिसका लक्ष है कि नागरिक जागरुक बने और जल संवरक्षन में बढ़ चड़ कर हिस्सा लें साथ ही साथ उन तक स्वच्छ जल पहुँचे और उन्हें जल या जलापूरती से संबंदित हर समस्याओं से मुक्ति मि SMC द्वारा हाइड्रालिक डिपार्टमेंट से एक ऑफिसर या कहें तो वेल जी भाई नियुक्त किया जाता है जो घर घर जाकर लोगों को पानी के विवेक पूर्वक इस्तमाल की बात को समझाता है कि कैसे अपनी आदतों में छोटे से बढ़लाव लाकर हम पानी की बचत कर सकते हैं यही नहीं वेल जी भाई प्रो एक्टिव अप्रोच अपनाते हुए लोगों की जल और जल आपूर्ति से संबदित समस्याओं के बारे में उनसे जानकारी भी लेते हैं और समस्या की जानकारी होते ही वेल जी भाई उसका समाधान करने के लिए त्वरिच सक्रि the reason being that still there are some components in the country where they are not getting even the lifeline supply of water. Lifeline supply of water means you know various book says differentially but say around 40 LPCD is required per capita for life. So the minimum supply there is a lifeline supply still we are not in a position to give in the entire country that is 125 crore population so that way our country is still not water secured. In order that we become water secured we need to have various efforts parallely among one is that water must be conserved. Water is very precious, water has got no substitute and one has to understand the judicious use of water. The Indian constitution says in article you know the 14, 15, 16 etc. that every individual has got right on the water. You know we have to provide the water. It is a duty of all water supply boards, corporations and governments. So now in order to fulfill the lifeline supply of water to make the country water secured. In the Surat city I am proud to say that we created one thought. When I say thought that means it is not an individual and it is eternal. Thought can never be killed. So Veljibhai is a character, it is a thought which is eternal and it is in practice since last one year. The basically the character is that Veljibhai visits door to door. He asks the citizens and the citizen comes to the urban local body in the Surat. The Veljibhai visits door to door, asks the citizens regarding their problems related to drinking water supply. May be you know pressure, may be quantity, may be timing. And then in turn he ensures that the water problems are resolved. There is a team of Veljibhai in the Surat city. There are seven zones therefore seven Veljibhais are there. So day to day basis the visits door to door, they take the feedback in written form as in corporate sector. And then periodically they do analyze that as to what are the reasons you know. For example in some pocket there are regular problems of contamination. So during analysis we found that there are some areas where there are age old pipelines. So we started taking up those projects to replace by the new water pipelines and drainage pipelines. So ultimately we have to ensure through Veljibhai approach that the satisfactions and the needs of the citizens of the Surat city as regards to the drinking water is satisfied. As once upon a time our honorable president said that we have got enough sources to satisfy the needs of the people but not the grids of the people. So in order that the needs of the people are satisfied this Veljibhai thought is in practice. And people are satisfied because it is basically a proactive approach where we are approaching to the citizens not the citizens are approaching to us. And results are very admirable in the sense that people are satisfied. The half satisfaction itself gives to them that if someone has visited to their door and has asked the problems. That psychologically 50 percent they are satisfied that there is someone who is taking care of them. And remaining 50 percent you know there is a technical think tanks available in the organization. They do analyze and they find out the solutions for the permanent satisfaction of the citizens. So this practice is on since last one year and this will remain continuously as long as we are in existence. So this is all about the Veljibhai and primarily or the central role of Veljibhai is to make the people aware as to how to make the judicious use of water. Because water is very precious you know water cannot be substituted by any other commodity. So this is all the role of Veljibhai. Surat Keis Zones Zones में से हर एक जोन में इस प्रकार के वेल जी भाई नियुक्त किये गए हैं. हर एक वेल जी भाई अपने निर्दारिट जोन में गर गर जाकर लोगों से मिलता है. उन्हें जलसं रक्षण के तरीकों को समझाकर उन्हें जलसं रक्षण के लिए प्रोटसाहित करता है. पानी बचाने एक लिए हमें कुछ उपाई करने चाहिए ताकि भविस्या में पानी की तंगी न हो. जब बरतन दोते हैं तब भी नल चालो नहीं रखना चाहिए. और जब गाड़ी दोते हैं तो हम पानी की जगा डोल में पानी लेके पंज से दोना चाहिए. इसके बाद वेल जी भाई उनकी पानी से समबंदित समस्याओं के बारे में पूछता है. उन समस्याओं को जानकर एक सर्वे फॉर्म के माध्यम से रेकॉर्ड करता है. ये समस्याओं फर्यादी के नाम, पते और फोन नंबर के साथ SMC के कारयले में दर्स कर ली जाती है. फिर वेल जी भाई की टीम एक साथ बैट कर समस्याओं को एनलाइस करती है और उसका उचित समाधान निकाल कर बिना समय गवाई उसको इंप्लिमेंट भी करती है. वेल जी भाई गरों पे पानी की टंकी और नल का निरिक्षन भी करते हैं और वाडर सेंपल भी कलेक करते हैं जिसे NABL Accredited Lab में टेस्ट किया जाता है और यदि सेंपल शुद्ध नहीं पाया जाता तो कंटामिनेशन के कारणो का पता लगाया जाता है और इन कारणों को दूर करके SMC अपने नागरिकों को स्वास्ते संबंधी समस्याओं से बचाता है इस प्रकार वेल जी भाई मुहिम नागरिकों के स्वास्त को भी प्रात्मिक्ता देता है वेल जी भाई की ये मुहिम घरों के साथ साथ स्कूल होस से अमुक बंद करता से पांड धारों की आ सामाने प्रेक्टिस छे के ब्रश करती वक्ते आप वाश बैसे नो नल चालू छे तो इनों प्रणाम सुझे तमें जो के ब्रश करती वक्ते नर सतत चालू नर आखी है आम करवा थी अठार लीटर जेटलो पानी बचावी सकाए एक एक आज वासुने पकड़ी है तो तमें अठा लीटर पानी बचावी हो 40 लीटर एक मानस ने डेली जो यह जीवा माटे बराबर मतब तमें अर्धो पानी बचाई ली दो अगर आप बंद नहीं करें तो तमें अर्धो पानी बेस्टेज करी दी तो सामझ छोगी नहीं तो में बीजा मुद्धा पर आओ कि साबूती हाथ धोता फींड करती वक्ते नड़ सततर चालू ना राखी है मैं अमुक का त्यारे गुणों सो मां गयो तो मैं जो कि वैयार अने हमें हमें पढ़ कोई जेकर जहिए तो जारे हाथ धो यह जे तो नल चा अमाटे पान धर्मा वप्रायलो पानी उप्योग मा लईए यह पानियों में यह वेश्चे चाहिए ने बासन साब करिये मां चीजे निकले चे एच तमें प्लांटेशन ने आपो एमा कोई बांदो नथी अमा कोई बांदो नथी पर फ्रेश करपशन नो पानी तमें कि लोगों जे चे ना पूरो हॉस पाइब ले चे और पूरो गाड़ी दोए चे इस इट अबे इस इस नेवर अबे ना इस नेवर अबे आगणू ओटला पेमेंट अगामी विगर पानी थी धुवाने बदले वाणी न चोखी रा किये SMC का लक्ष है कि वेल जी भाई की ये मुहिम हर एक व्यक्ति तक पहुँचे नागरिक भी दिये गए फोन नंबर के द्वारा किसी भी समय वेल जी भाई को संपर्क कर सकते हैं वेल जी भाई प्रोजेक्ट विशेश इसलिए है क्योंकि SMC प्रोएक्टिव अप्रोच अपनाते हुए स्वयम ही नागरिकों की समस्या जानने की पहल करती है और उन समस्याओं का निवारन भी करती है वेल जी भाई प्रोजेक्ट काईजन फिलसॉफी पे आधारित है जिसमें किसे सिस्टम की नियमित प्रक्रियाओं को इंप्रूव करके उसे अधिक कारेकुशल बनाया जाता है आएए एक नजर डालते हैं कि वेल जी भाई की इस मुहिम से जलसॉफी रक्षन का ये अभियान कितना सफल रहा है वेल जी भाई मुहिम से पहले सूरत में साल 2014-15 में प्रतिव्यक्ति प्रति दिन पानी की खपत 149.89 लीटर थी यानि की 149.89 LPCD जो वेल जी भाई मुहिम के बाद साल 2015-16 में घटकर 148 LPCD हो गई और साल 2016-17 में 146 LPCD इस प्रकार अभी तक पानी की खपत में प्रतिव्यक्ति प्रति दिन 3.89 LPCD की कमी आई है जिसका मतलब है कि पूरे सूरत में तकरीबन 205 LPCD पानी की बचत हुई है यह पानी बार्डोली और नवसारी जैसे नगरों की स्वच जलकी जरूरतों को पूरा करने के लिए परियाप्त है यही नहीं ये पानी भारत सरकार के मानक के अनुसार सामानिय स्थिती में देड़ लाख लोगों को वाटर सेक्योरिटी प्रदान करने के लिए परियाथ है और पांच लाख लोगों को आपात कालिन स्थिती में अब देखते हैं कि वेल जी भाई प्रोजेक्ट के तहट SMC ने सूरत के नागरिकों की भलाई के लिए क्या बड़े कदम उठाए हैं सीमाड़ा वाटर वग से लिमबायत और उमरवडा के लिए तैयार वाटर ग्रेड लिमबायत और वराचा सुसाइटी में पाने के नेटवर्क का प्रगतिशील कार पांडे सरा में वलक से वाटर सप्लाई के लिए डाला जा चुका नेटवर्क यही नहीं वेल जी भाई प्रोजेक्ट से ही मिले फीडबैक से कॉन्टैमिनेशन की प्रॉब्लिम को दूर करने के लिए ओल्ड बमरोली और सेंटर जोन में पुरानी पाइपलाईन को रिप्लेस करके नई पाइपलाईन डालने का काम शुरू हो चुका है नागरिकों की पानी की समस्या को दूर करने के SMC के इस प्रयास से प्रभावित होकर नागरिक बढ़ चड़ कर जल संरक्षन में हिस्सा ले रहे हैं मुख्यरूप से महिलाएं इस बढ़लाव की प्रतिनी दी हैं उसको अपने रोज मर्रा के जीवन में अपनाती हैं साथ ही अपने परिवार और पडोसियों को भी इसके लिए प्रेरित करती हैं वेल जी भाई की इस महिम ने एक साथ कई लक्ष प्राप्त किये हैं जहां एक और जल समरक्षन को बढ़ावा मिला है और नागरिकों को पानी से संबंदित समस्याओं से मुक्ति मिली है वहीं दूसरी ओर नागरिकों में महानगरपाली का और गवरन्स के लिए विश्वास भी बढ़ा है The Surat Municipal Corporation has resorted to use VLGBY concept in order to solve citizens' grievances specially pertaining to water, drinking water problems. The Surat Municipal Corporation in the area of water supply started going to the houses, ask their grievance proactively, sensitively and then started analyzing the problems and solve their issues. So this concept is a best example of pro-people good governance and as per this concept we try to go to the house and try to serve them at their doorstep. So in a way it's one of the innovative and problem-solving method which could be used in other areas of urban governance as well as rural governance. So we plan to replicate this idea in other governance model as well. वेल जी भाई सिर्फ एक नाम नहीं है, एक विचार है जो एक क्रांतिकारी बदलाव लाने का सामर्थी रखता है. वेल जी भाई बदलते हुए समय की एक पहल है, ये खुशाल भारत ही नहीं, बलकि खुशाल विश्व की ओर एक अनुखा कदम है. मैं उशा मंगेशकर आपसे ये अनुरोत करती हूँ कि जल ही जीवन है अतर आप उसका दुरूपियोग ना करे.